कविट नाइटीन के लिए ठीका 100% असर करें ऐसा मुश्किल है इंडिन कांसल फॉर मैडिकल रिसर्च के महानिदेश डॉक्टर बल्राम भारगव यही कह रहे हैं उन्होंने कहा कि श्वैसन तंत्र से जुडी बेमारियों के लिए बनी कोई भी वैक्सीन 100% प्रभावी नहीं रही है डॉक्टर भारगव के अनुसार 50-100% असर वाली कोविट वैक्सीन को इस्तमाल की मनजूरी दी जा सकती है डॉक्टर भागव का बयान भारत के ड्रग रेगुलेटर, Central Drugs and Standard Control Organization DSCO के कोरोना वैक्सीन को लेकर जारी ड्राफ्ट गाइदेंस नौट के ठीक एक दिन बाद आया CDSCO ने सुझाया है कि रिसार्चर्स किसी वैक्सीन कैंडिडेट की संक्रमण से बचाने की एक्षमता भर ही ना देखें वो ऐसी वैक्सीन चुने जो कंभीर इंफेक्शन होने से रोके Oxford University की वैक्सीन ने शुरुवाती ट्रायल में उम्मीद जगाई है वैक्सीन इम्म्यून रिस्पॉंस ट्रिगर करने में सफल रही ICMR के अनुसार भारत में बनी वैक्सीन भी असरदार साबित हो सकती है क्योंकि उनका कंपोजिशन आसान है और सेफटी सुनिश्चित की गई है भारत में इस वक्तीन वैक्सीन हुमन ट्रायल से गुजर रही है रूस पे अप्रूब हुई वैक्सीन के ट्रायल की अनुमती भी जल्द ही मिल सकती है फिल्हाल से रम इस्टिटूट ऑफ इंडिया जिस वैक्सीन का फेस्टी ट्रायल कर रहा है वो आफ्सपोर्ट यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजनेका में डवलब की है इसके अलावा ICMR, भारत बायोटेक की कोवैक्सीन और जाडिस कैनला की जायकोफ टी का भी इंसानी ट्रायल चल रहा है अगर आपको इस रूपोर्ट पसंद आई तो इस लाइको शेयर करें साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं डेली ट्रेंडिंग न्यूज की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए